दोस्तों नमस्कार, मैं doctor Pradeep Kumar Singh, senior orthopaedic consultant, आप सभी लोगों का Om Sai ortho and physio centre में स्वागत है। दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि flat foot क्या होता है और flat foot के कितने प्रकार होते हैं, कितने टाइप के होते हैं और उसकी डायग्नोसिस कैसे बनाते हैं और उसका ट्रीटमेंट क्या होता है और किन लोगों में flat foot का रिस्क ज़्यादा होता है और किन लोगों को flat foot की वजह से क्या-क्या रिस्क हो सकता है। तो दोस्तों flat foot बेसिकली होता क्या है कि जो हमारा सोल होता है, जैसे ये तलवा है, ये फ्लैट हो जाता है। नॉर्मली जो फ्लैट फ्लैट जो होता है तलवा, इसके अंदर क्या होता है, अगर हम वेट देते हैं, अगर हम फ्लोर के ऊपर, ज़मीन के ऊपर, तो पूरी की पूरी सोल हमारी फ्लोर से टच कर जाती है, तो उसको कहते हैं flat foot. नॉर्मली यहाँ आर्च होता है, आर्च की वजह से हमारी पूरी सोल जो है फ्लैट फ्लोर से टच नहीं होना चाहिए। तो flat foot में क्या होगा, जैसे ही हम वेट देंगे पूरी की पूरी जो सोल है वो ज़मीन से टच कर जाती है, पूरा entire sole of the foot touches the ground, तो पूरी पूरी सोल ग्राउंड से टच करती है, उसी को कहते हैं flat foot. और ये flat foot बच्चों में भी हो सकता है, क्योंकि बच्चों के अंदर ये इसका जो डेवलपमेंट होता है, नॉर्मली जो बेबी बॉर्न होता है सबको flat foot होता है, लेकिन लगभग छः साल के आसपास आर्च डेवलपमेंट होने लगता है, तो जिससे जिसके अंदर जो फ्लैटनिंग होती है वो कम होती चली जाती है। और जो दस बच्चे हैं जिनको बचपन में flat foot था और वो जब एडल्ट एज में गए तो लगभग दस में से दो बच्चों को एडल्ट स्टेज तक भी flat foot होने की संभावना होती है। दोस्तों टाइप जो होता है flat foot के, वो बेसिकली फोर फोर टाइप्स के होते हैं। नंबर वन होता है फ्लेक्सिबल flat foot, जो बहुत कॉमन होता है, सबसे कॉमन फ्लेक्सिबल ही होता है। फ्लेक्सिबल flat foot में क्या होता है कि जैसे ही हम वेट देते हैं फ्लोर पर, अगर हम अपना सोल को रखेंगे तो सोल फ्लैट हो जाएगा, और लेकिन जैसे हम बैठ के अगर पैर को फोल्ड करके देखेंगे तो उसके अंदर हमें आर्च दिखेगा। तो ये बेसिकली टीन एज में ज़्यादा होता है, और जैसे जैसे एज हमारी बढ़ती जाती है ये कई बार ये और वर्स्ट होता जाता है और ज़्यादा होता जाता है। कई बार ये पेनफुल होता है, कई बार पैरों में दर्द होता है, तलवे में, एंकल में, और कई बार ये नहीं होता। तो जो फ्लेक्सिबल flat foot होता है सबसे कॉमन होता है। दूसरा होता है rigid flat foot. Rigid flat foot में क्या होगा कि अगर हम वेट दे रहे हैं तो सोल पूरी फ्लैट है, लेकिन अगर हम वेट नहीं दे रहे हैं, बैठे हैं, तो भी हमको पूरी सोल फ्लैट दिखती है। ये भी हमें टीन एज में ज़्यादा होता है, जो जैसे जैसे एज बढ़ती है उसमें और ये वर्स्ट होता चला जाता है और बढ़ता चला जाता है। इसके अंदर ऊपर नीचे अगर फुट का अगर ऊपर नीचे मूवमेंट करते हैं या इनवर्ड आउटवर्ड मूवमेंट करते हैं तो भी पेन होता है। नॉर्मली ये दोनों फुट को इन्वॉल्व करता है, कई बार एक फुट ज़्यादा होता है, कई बार एक फुट कम होता है। दूसरा ये तो हुआ रिजिड flat foot. तीसरा होता है एडल्ट के अंदर acquired flat foot. Acquired flat foot में क्या होता है कि या तो कभी हमको कोई एक्सीडेंट हो जाए, फ्रैक्चर हो जाए, फुट के कोई बोन्स टूट जाए, या जैसे हील के अंदर कैल्केनियम टूट जाए, टैलस टूट जाए, और भी जो मेटाकार्पल मेटाटार्सल और टार्सल बोन है उसके अंदर फ्रैक्चर हो जाता है, तब भी हमको एक्वायर्ड flat foot हो सकता है। या कई बार जो हमारी पोस्टीरियर टिबियल टेंडन होता है जो हमारी आर्च को मेंटेन करने में हेल्पफुल होता है, उसके में भी कई बार इन्फ्लेमेशन हो जाए या टीयर हो जाए तो भी हमें एक्वायर्ड flat foot हो जाता है। एक होता है दोस्तों वर्टिकल टैलस, एक कंजेनाइटल प्रॉब्लम होती है जिसके अंदर क्या होता है कि जो आर्च को फॉर्म करने में ये रुकावट करती है। जो टैलस होता है अगर ये वर्टिकल हो जाती है तो जो नॉर्मल आर्च बनता है उसको बनने नहीं देता। इसके अंदर होता क्या है कि जो पूरी की पूरी सोल है वो उसकी जो बॉटम है वो तो रॉकिंग चेयर की तरह हो जाती है। जैसे जो रॉकिंग चेयर होता है इसीलिए इस, इस सोल को कहते हैं रॉकर बॉटम फुट। वो नॉर्मली वर्टिकल टैलस वाले बच्चों में होता है। डायग्नोसिस बेसिकली इसका सेल्फ डायग्नोस कर लेते हैं हम खुद ही, सबको पता चल जाता है कि हाँ ये तलवा चपटा है या आर्च बना हुआ है कि नहीं बना हुआ। कई लोगों में ये पेनफुल नहीं होता, नॉर्मल एसिम्टोमेटिक होता है। बहुत लोगों में ये जो flat foot होता है उसमें पेन होता है, कई बार हील के अंदर पेन होता है, कई बार एंकल के अंदर पेन होता है, कई बार फुट के अंदर पेन होता है, और कई बार नी जॉइंट के अंदर पेन होता है, और कई बार बैक में भी पेन होता है। दोस्तों ट्रीटमेंट पार्ट में क्या करते हैं हम कि ट्रीटमेंट डिपेंड करता है कि हमारी सीवियरिटी कितनी है, माइल्ड टाइप की है, मॉडरेट ग्रेड की है या सीवियर ग्रेड की है। नॉर्मली ट्रीटमेंट अगर माइल्ड मॉडरेट में है तो कोई ख़ास ट्रीटमेंट नहीं करना होता, लेकिन माइल्ड मॉडरेट वाले लोगों को भी कोशिश करना चाहिए कि थोड़ी जो आर्च होता है, जो हमारी sole medial side sole raise होता है, इसके अंदर क्या होता है कि जो फुट के अंदर एक आर्च होता है जिसको मीडियल सोल रेज कहते हैं, तो वो जूते के अंदर लगा लें या चप्पल के अंदर लगा लें। कई बार फुल सोल आर्च होता है जो सिलिकॉन का आता है, वो भी हम अपने जूते में लगा सकते हैं। तो माइल्ड मॉडरेट में ये बहुत हेल्पफुल होता है। कई बार पेनफुल होता है, जैसे कि जैसे सोल के अंदर पेन हो रहा है, एंकल में, हिप में या नी में पेन हो रहा है, उन कंडीशन में हमको भी आर्च सपोर्ट लगाने होते हैं जूते या चप्पल में। दूसरा स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज होती है। कई बार हमको हील के अंदर जो कॉर्ड होता है, जिसको टेंडो एकिलिस कहते हैं, टेंडो एकिलिस के स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज होती है, जिसको करने से हमारी जो पेनफुल कंडीशन है वो डिक्रीज हो जाती है। स्ट्रेचफुल कंडीशन में जैसे हमको इसको थर्टी सेकेंड के लिए हमारी हील को स्ट्रेच करते हैं टेंडो एकिलिस को, उसको बाद उसको लूज कर देते हैं, फिर थर्टी सेकेंड के लिए स्ट्रेच करते हैं, फिर लूज कर देते हैं। इस तरह से दस बार करते हैं एक एक फुट का। एक होता है दोस्तों golf ball roll exercise. Golf का छोटा सा बॉल होता है, उसको चेयर पर बैठ के उसको सोल के अंदर रखते हैं और बॉल को अंदर रोल करते हैं। इसके अंदर क्या होता है कि जो प्लांटर फेसिया होता है उसकी स्ट्रेचिंग होती है, जिसकी वजह से जो पेनफुल जो कंडीशन है वो डिक्रीज हो जाती है। दोस्तों किन लोगों में flat फुट डेवलप होता है अपने लेटर लाइफ में, मतलब अपने उम्र के एक आगे की उम्र में किन किन लोगों में flat फुट हो सकता है? उन लोगों में flat फुट हो सकता है जिसको टेंडो एकाइलिस का इंजरी हो, टेंडो एकाइलिस के चोट हो, उनमें flat फुट हो सकता है। कई बार हड्डियां टूटी हो, उनको भी डेवलपमेंटल, जिसको कहते हैं ना डेवलपमेंटल एक्वायर्ड flat फुट, तो, तो उसमें अंदर हड्डी टूटी हो, फ्रैक्चर हो सोल की, हील की, उसमें भी flat फुट हो सकता है। सेरेब्रल पाल्सी, जिन बच्चों में सेरेब्रल पाल्सी होता है उन उन बच्चों में भी ये flat फुट हो सकता है। जिनको शुगर है उन लोगों को भी flat फुट हो सकता है, क्योंकि न्यूरोपैथिक जॉइंट होता है कई बार, उसमें भी फ्लैटनिंग हो जाती है। डाउन सिंड्रोम में कंडीशन होता है, उसमें भी flat फुट हो सकता है। जिनका बीपी बढ़ा रहता है, बेसिकली ओबेसिटी की वजह से जो ओबीज लोग होते हैं उन पर इस पर लोड ज़्यादा पड़ता है, उसमें भी flat फुट हो जाता है। प्रेगनेंसी के दौरान भी हमें flat फुट हो सकता है, और एक रूमेटॉइड आर्थराइटिस होता है, उसमें भी flat फुट हो सकता है। जिनको flat फुट है उनको क्या क्या रिस्क हो सकता है, उसमें एक है कि जिनको फ्लैटनिंग होती है फुट के अंदर, उनको अर्थराइटिस नॉर्मल लोगों से थोड़ा ज़्यादा डेवलप हो सकता है, जिसको कहते हैं एज रिलेटेड ऑस्टियोआर्थराइटिस। दूसरा, बोन के अंदर स्पर, जैसे हील है, यहाँ पे नई हड्डियाँ बन सकती है, उसको कहते हैं बोन स्पर। तीसरा होता है बुनियन। बुनियन में क्या होता है, जब अंगूठा होता है, अंगूठा के पास ना ये जो जोड़ होता है मेटा टार्सो फेलिंजल जॉइंट, यहाँ पे एक गोल सा उभार सूजन सा हो जाता है, उसको बुनियन कहते हैं। उनमें भी जो flat foot वाले जो होते हैं उनमें ये बुनियन के चांसेस बढ़ जाते हैं। कई बार सोल के अंदर कॉर्न होता है, कॉर्न की भी संभावना ज़्यादा बढ़ती है। कई बार जिनको flat foot होता है कमर में दर्द होता है, कूल्हे में दर्द होता है और घुटनों में दर्द होता है। तो कई बार जो सिन होता है, जैसे टीबिया बोन है, टीबिया बोन के जो सिन होता है, जैसे ये टीबिया है, टीबिया के जो ये सिन वाला पार्ट है, ये सिन हिस्सा होता है, जो आगे का हिस्सा होता है, इसके ऊपर भी कई बार पेशेंट को पेन होता है, कहता है जी यहाँ पे दर्द होता है। अगर उसका चेक करें तो फुट के अंदर फ्लैट होता है। तो दोस्तों flat foot के बारे में ये हमारा बेसिक और शॉर्ट में ये डिस्कशन है। और आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.